आप चांँ कि हमना फ्रस्ट वीडियो में अकांट्स का मैंनिंग डिसकस्ट किया था नहीं का मिल अग्ण का मिनिंग ता वे23 को इंग आप्ड obviously ट्रांजेक्चन कि विजने सके जो 잡 हम वो तरीका आपका अकाउंट होता है जिसमें सब्सक्राइब करने के लिए लेजर समराइज करने के लिए ट्राइल बिलैंस और इसल के लिए फाइनल अकाउंट बनाते हैं अब विडियो सेकंड में आपको अकाउंट का डेफिनेशन बढ़ांगा बचों मैंने वाटसप ग सबसे पहले तो पीडियाप का थियोरी आपके नोट बुक में नॉट कर लेड़े हैं उसके बाद ये वीडियो देखे ताकि आपको परफेक्ट्ट ले समझ आएगा जो पीडियाप में नोर्स गिवन उसको आप नोट बुक में नोट कर लेएं और उसके बाद आप लोग किये समझेंगे तो आपको वीडियो परफेक्टली समझ में आएगा जो अकाउंट्स का डेफिनिशन आपके पास लिखा हुआ है पीडिएप में वह है अकाउंटिंग इस दे प्रोसेस ओफ आइडेंटिफिकेशन जिसने नोट नहीं किया वो नोट कर सकता है Accounting is the process of identification Accounts का define लिख पाराओं आपको Accounting is the process of identification Coma Measurement Coma Recording Coma Classification Coma Summarizing Coma Analysis on Result Analysis on Result And information communicate to the users And information communicate to the users जिन जिन यूजर को information की requirement उनका हम communicate करेंगे जो definition आपने नोट किया Accounting is the process of identification Coma measurement, Coma recording, Coma classification, Coma summarizing, Coma analyzing and information communicate to the users अब मैं आपको इस definition को समझाऊंगा जो फर्स पॉइंट लिखा अपने identification यह identification इडेंटीफिकेशन होता क्या है? आपको यह identify करना है बिजनस में जितने भी सारे transaction land in हो रहा है उसमें monetary और non-monetary कौन से है? बिजनस के जितने भी सारे activities हैं उसमें आपको identify करना है कौन सी monetary है? और कौन सी non-monetary business की सारी activities को सारे लेंदेन को identify करें monetary और non-monetary निए economic कौन सा है और non-economy कौन सा है जिसका money में currency में measurement हो सकता है वो monetary होगा वो economic होगा और जिसका currency से measurement नहीं होता है वो non-monetary होगा non-economic होगा तो फिर्स जो आपने डेफिनिशन लिखा था कि accounting is the process of identification तो क्या identify करना यह economic है क्या है non economic है monetary है क्या non monetary जैसे हम आपको example लेके समझाता हूँ आपका school है school मां काफी सारे activities होती है like आपने deposit करा money measurement हो कि है monetary आपने जो team है faculties उनको faculties को salary दिया मनी मेजरमेंट हो गया मोनेटरी एक्टिविटी इसको मनी मेजरमेंट नहीं कर सकते हैं कुछ बच्चें हमारी स्कूल के जिन्होंने टौप किया काफी सारे बच्चें 90 प्लेस काफी अच्छा रिजल्ट है यह activities तो है लेकिन money में measurement नहीं हो सकता है तो आपको यह पता लग गया identification कैसे करना monetary कौन सी और non-monetary कौन सी जिनका currency में measurement हो गया वो monetary हो जिसका measurement नहीं होगा वो non-monetary तो यह अपका identification पार्ट पूरा हो गया इसके बाद आपने कॉमा लगा के लिखा कौमा measurement measurement होता है currency में जैसे इंडिया में रूपीज में measurement होता है जो currency है जिस country की कई डोलर में हो रहा है कई पॉर्ण में हो रहा है कई जो भी system इनका होता है उसके according के होता measurement होता है तो accounting is the process of identification कौमा measurement फिर क्या करना आपको measure करना currency में यानि अपने identify कर लिए monetary और non-monetary जो monetary होगा वो ही consider करना जो non-monetary उनकों consider नहीं करेंगे monetary है तो उसका minimum क्या करेंगे measurement करेंगे अब measurement करने के बाद लिखावा कौमा recording आपको record करना है और recording वाला काम का होता है primary level पर होता है जिसमें या तो neither हो जरनल बनेगा यह सबसेट्री बूक्स बनेगा अगर to Agora small scale का business है तो हम लोग जरनल बनाएंगे उल फ़िझे तो हम लो सबसेट्री बूक मनाते हैं accounting is the process of identification measurement कौमा recording recording का करनी जर्रनल और सबसेट्री बुक में करना है स्मॉल स्केल का बिजनिस है तो यह हम जर्नल में रिकोर्डिंग करते हैं और लार्ज स्केल का बिजनिस है तो सबसेट्री बुक में यह हमारी प्राइमरी स्टेज होती है नाव रिकोर्डिंग के बाद आरा कोमा क्लासिफिकेशन क्लासिफिकेशन आपने पढ़ा था क्लासिफिकेशन का होता है लेजर में होता है क्लासिफिकेशन का होता है लेजर में होता है क्लासिफिकेशन का होता है लेजर में होता है क्लासिफिकेशन का होता है क्लासिफिकेशन का होता है क्लासिफिकेशन का होता तो पूरी अकाउंट्स में समराइज हो जाती है साथ साथ में समरी में पॉइंट और गिवन है फाइनल अकाउंट जो अकाउंट का फाइनल स्टेज होता है जहां पर हम लोग क्या करते हैं ट्रेडिंग प्रॉफिट लोस सोरा कितना profit loss हो रहा है यह आपका summary वाले लेवल पर मालूब बढ़ जाता है फिर आपने लिखा analysis on result यह जो मारा final account में result आया था इस result पर analysis होता है आप लोग देखना जब आपका result आईगा तो parents school analysis करेंगे कि आपके 9 से 10 में percentage increase हो रहे कि decrease हो कम हो रहे के जदा हो रहे आपके friends से आपके percentage का में के ज़्यादा है टोपड़ से कितना पर सब्जच्ट का हर चीज में क्या होता रिजल्ट Pinallis होगा आपका वैसा accounts में result analysis होगा कि इस साल का result इस साल का जो profit है वो previous year के profit से कम है क्या है हमारी firm का दूसरी firm से comparison होगा कि दूसरी जो हमारी competitor firm है उससे हमारा profit कम हो रहा कि ज्यादा हो रहा उसमें हम लों क्या करते है result पर analysis करते हैं और analysis होने के बाद जिस-जिस person को information के requirement होगी उसको information communicate कर देंगे information communicate जैसे result त्यार हो कि accounts department से owner बोलेगा proprietor बोलेगा profit loss तो profit loss बताना पड़ेगा उनको bank बोलेगा finance position ताप उसको balance दो दोगे management बोलेगा case के condition क्या ताप उसको case book दोगे जो जो information demand करेगा उसको information communicate करेंगे तो information communicate to the user तो accounts के definition क्या थी accounting is the process of identification measurement recording classification summarizing analyzing and information communicate to the users identification monetary और non-monetary करना है monetary है तो measurement करना है measurement करने के बाद recording करने recording कहां करनी है journal और subsidy books subsidy books के name given है सारे जो मैं आपको accounting process में समझाओंगा फिलाल definition में इतना आपको cover नहीं करना है सारी subsidy books के name given है बड़िया आपको जो अगला वीडियो आएगा वीडियो नमबर थर्ट जिसमां मैं आपको accounting process करूंगा वहां इसको समझाओंगा फिलाल इसमें नहीं आना तो recording classification कहा करना आपको laser में करना होगा summarize कहां करेंगे ट्राइल बिलेंस और final account में इसके बाद analysis on result and information communicate to the user जिस जिस person को जिस जिस user को information के requirement होगी हम उसको information communicate कर देंगे यह होगए हमरी definition सारे बच्चे मेरे साथ बोलेंगे accounting is the process of identification, measurement, recording, classification, summarizing, analyzing, and information communicate to the users यह आपकी पूरी accounting definition जो संदे नोट करेंगे थी है complete हो गई है जो आपके PDF में नोट में आपके सामने है अब वीडियो नमबर थर्ड में आपको accounting process और attributes of accounting पढ़ाऊंगा